साउट के सुपरस्टार कहे जाने वाले एक्टर चिरंजीवी ने हिंदी फिल्मों में भी काम किया है, उनका बॉलिवुड से पुराना नाता रहा है, वो इन दिनों अपकमिंग मूवी आचारिया को लेकर सुर्खियों में है, जिसमें उनके बेटे राम चरंड भी एहम भू इसमें बाट दिया गया था, और उन्हें सम्मान नहीं दिया जाता था, आचारे के रिलीस से पहले चिरंजीवी ने 1989 में उनके साथ हुई एक घटना का खुलासा किया, जब दिल्ली में उन्होंने अपमानित महसूस किया था, तेलगु सीनेमा के 66 साल के मेगा स्टार ने ए फिल्म इंडस्ट्री की मशूर हस्तियों के लिए हाई टी का आयोजन किया था, चिरंजीवी ने कहा कि वो उस दिवार को देख रहे थी, जिस पर भारतिय सिनेमा के इतिहास को चित्रित किया गया है, उस पर पृत्विराज कपूर से लेकर अमिताब बच्चन जैसे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के आईकॉन के बारे में डीटेल से लिखा था, लेकिन साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के किसी भी आईकॉन को मेंशन नहीं किया गया था, चिरंजीवी ने आगे कहा कि आज बाहुबली, ट्रिपल र, पुश्पा और यहा तक की कन्नड मुवी केजीएफ चैप्टर टू जैसी फिल्म में खुब सफल हुई है, बाहुबली मुवी ने प्राउड फिल्ड कराया है, क्योंकि यह रिजिनल और हिंदी सिनिमा के बीच के अंतर को दूर करने में महत्यो पुंड था, और यह साबित कर दिया कि सभी भारतिय फिल्म आजा मौली की सराहना भी की थी, इसी प्रकार की तमाम जानकर विकल हमार साथ जोड़े रहिए, नमस्कार